Hey guys, welcome back once again. तो ये वीडियो आपको पूरी देखनी है, बिल्कुल आपको स्किप नहीं करनी है। या मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स देने वाला हूँ जिससे आप क्या है पास हो सकते हैं। हालांकि ये ट्रिक क्या है सभी सेमेस्टर के लिए है, ये केवल एक पर्टिकुलर 7th के लिए नहीं है। ये जो कुछ ऐसी हमारी टिप्स हैं जो क्या है हमेशा काम करती हैं और हमेशा मैंने भी यूज की है, तो मेरे टाइम पे भी इन्होंने काफ़ी काम किया है। तो ये टिप्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो यहाँ पे आपको जो वीडियो है वो पूरी देखनी है, बिल्कुल आपको स्किप नहीं करनी है। तो यहाँ मैं कुछ आपको तरीके बताने वाला हूँ कि आप जो है कैसे पास हो सकते हैं, कैसे आप अच्छे नंबर लेके आ सकते हैं। तो यहाँ पे दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि एक तो वो स्टूडेंट होते हैं जो क्या पढ़ता बहुत अच्छे हैं, ठीक है। तो जो स्टूडेंट पढ़ने वाले हैं तो उनको किसी टिप्स और ट्रिक्स की ज़रूरत नहीं होती है पास होने के लिए, उनके दिमाग में डेटा होता है और वो उसे कॉपी पे छाप देते हैं। तो उनके लिए तो सिंपल यही चीज़ है कि उन्हें पता है कि कैसे क्या करना है, तो वो तो जो है पास हो ही जाते हैं। दूसरे हमारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो क्या है या तो पढ़ाई पे ध्यान नहीं देते हैं या फिर क्या है लास्ट टाइम पे उन्हें पढ़ाई का ध्यान आता है कि अब पेपर आने वाले, अब थोड़ा किताब उठा के देख लेते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट के लिए क्या है मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या जो भी मैं टिप्स और ट्रिक्स जो है उन्हीं को जो है ध्यान में रख के बनाता हूँ हमेशा, ठीक है। कि हमारे जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो क्या है पढ़ने में थोड़े से वीक हैं और उन्हें चीज़ें याद नहीं होती है, तो उनको ध्यान में रख के यहाँ पे मैं आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स देने वाला हूँ और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और काफ़ी स्टूडेंट पे ये काम करती है, हमेशा मैं उन्हें बताता आता हूँ। तो ये क्या है काफ़ी हेल्पफुल होती है उनके लिए। तो आपको भी ये चीज़ें देखनी है, समझनी है अच्छे तरीके से और फिर आपको अपनी आंसर शीट में अप्लाई करनी है, तो आप जो अच्छे नंबर लेके आ सकते हो। यहाँ पे मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि आप जो है पढ़ाई मत करो, आप केवल इन टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करो तो आप जो आसानी से पास हो जाओगे, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। जब तक आपके दिमाग में थोड़ा बहुत डेटा नहीं होगा तब तक ये जो टिप्स और ट्रिक्स है ये काम नहीं करने वाली। तो आपको जो है पढ़ाई भी करनी है, आपको अपनी तरफ से पूरी कोशिश करनी है और फिर आपको ये जो टिप्स और ट्रिक्स हैं ये अप्लाई करनी है, तब आपका जो रिजल्ट है वो अच्छा आने के चांसेज हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि क्या आपको करना है, कैसे करना है और क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो 7th सेमेस्टर में हमारे चार सब्जेक्ट हैं। एक तो हमारा इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस है, एक हमारा नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम, फिर हमारा फार्मेसी प्रैक्टिस है और फिर हमारा इंडस्ट्रियल फार्मेसी सेकंड है। तो यहाँ पे जो चार सब्जेक्ट हैं ये मैंने दो दो सब्जेक्ट में बांट दिए हैं, क्योंकि ये जो दो सब्जेक्ट हैं इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस और एन डी डी एस, तो इनके लिए आपको कुछ अलग टिप्स को फॉलो करना है और आपकी जो फार्मेसी प्रैक्टिस और इंडस्ट्रियल फार्मेसी सेकंड है इनके लिए आपको कुछ अलग टिप्स को फॉलो करना है। तो चारों सब्जेक्ट को मैंने अलग अलग पार्ट में बांट दिया है, तो दोनों के लिए मैं आपको अलग अलग चीज़ें बताऊंगा, तो उसी के हिसाब से आपको अपनी जो आंसर शीट है उसमें लिखना है आपको। पहले यहाँ हम बात करेंगे इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस की और नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम की, कि इसमें आपको कौन कौन सी चीज़ें ध्यान में रखनी है, किस तरीके से आपको लिख के आना है। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में पास होने का केवल एक ही रामबाण है कि आप जो है ज़्यादा पेज भर के आओ, ठीक है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा पेज भरोगे तो आपके जो पास होने के जो चांसेज है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। काफ़ी स्टूडेंट बोलेंगे कि हम ज़्यादा पेज भर के आते हैं तब भी हम फेल हो जाते हैं, उसके रीजन्स अलग होते हैं।
लेकिन यहाँ पे मैं आपको इसके पीछे का रीज़न बता देता हूँ कि अगर आप ज़्यादा पेज भर के आओगे तो जो चेकर होता है तो उसको लगेगा कि इसने ज़्यादातर जो क्वेश्चन है वो अटैम्प्ट किए हैं, ठीक है। और ज़्यादा पेज भरने का मतलब ये भी है कि आपके जो दिमाग में डेटा है, जो आपने पढ़ाई की है, तो वो ज़्यादा होगी, तो उसके हिसाब से आप पेज भी ज़्यादा भर सकते हो। एक और रीज़न यहाँ पे हम मान सकते हैं कि ज़्यादा पेज तभी भर सकते हैं जब आप क्वेश्चंस को पूरा अटैम्प्ट करोगे। अगर पाँच पाँच नंबर के या दो दो नंबर के, दस दस नंबर के अगर क्वेश्चन पूछे गए हैं तो हर क्वेश्चन का जो आंसर होता है, अगर दस नंबर का पूछा है तो ये सीधी सी बात है कि दस नंबर के क्वेश्चन में आपके दो से ढाई से तीन पेज आपके आराम से भर जाएंगे। एक क्वेश्चन के आप लिमिट बना के कि एक क्वेश्चन में कितने पेज भर सकते हैं, उस हिसाब से अगर आप देखोगे तो आराम से आपके पच्चीस से छब्बीस पेज भर जाएंगे, ठीक है। कि क्वेश्चन में जितना लिखना रहता है अगर आप वो प्रॉपर लिखोगे पूरा का पूरा तो आपके पेज आराम से भर जाएंगे। तो एक ये भी रीज़न रहता है कि जो चेकर होता है तो वो टाइम बचाने के लिए यही चीज़ देखता है कि जो पेज हैं वो कितने भरे हुए हैं। तो शुरुआत के पेजेस वो काफ़ी अच्छे से चेक करता है, लेकिन बाद में वो क्या है जल्दी जल्दी टिक लगा देता है। उसे क्या है भरोसा हो जाता है कि आपने अच्छे से लिखा है, आपने ज़्यादा कंटेंट जो है इसमें लिखा है, यानी सारे क्वेश्चन आपने अटैम्प्ट किए हैं, तो उसके हिसाब से फिर वो आपकी जो कॉपी है उसे चेक कर देता है, ठीक है। तो और काफ़ी स्टूडेंट होते हैं वो क्या करते हैं कि जो पेजेस हैं वो काफ़ी कम भर के आते हैं, क्वेश्चन वो सारे अटैम्प्ट कर लेते हैं लेकिन उनके पेज होते हैं वो दस से बारह ही भर पाते हैं। इसकी वजह से जो चेकर होता है उसे पता चल जाता है कि अगर इसने क्वेश्चन सारे भी अटैम्प्ट किए हैं, ठीक है, तो इसके पेज क्यों नहीं भरे, ठीक। और अगर पेज नहीं भरे तो इसका मतलब ये है कि इसने सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं किए हैं। वो क्या करता है उसकी बैक लगा देता है या उसे जो नंबर है वो कम देता है। तो पेज भरने का रीज़न सिंपल सा इतना रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पेज तभी भर सकते हैं जब आप सारे के सारे क्वेश्चंस को अच्छे से अटैम्प्ट करोगे। अगर आप क्वेश्चन को अटैम्प्ट नहीं करोगे तो आपके पेज भर ही नहीं पाएंगे। ऐसा नहीं करना है आपको कि पेज भरने के लिए आप कुछ भी लिख के चले आओगे, ठीक है, आप बस पेज भर के आ जाओगे। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि उनके मन में जो अनाप शनाप आ रहा होता है उससे वो पेज भर देते हैं, इसकी वजह से भी उनकी बैक आ जाती है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि कुछ भी आप लिख के चले आए तो आप पास हो जाओगे, ऐसा नहीं है। अब मैं आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स ऐसी बताऊंगा जिन्हें आपको फॉलो करना है, उसी के हिसाब से आपको चीज़ें लिख के आनी है। तो अगर आपको ज़्यादा पेज भरने हैं, ठीक है, तो आपके जो दिमाग में जो है डेटा ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और डेटा अगर ज़्यादा होगा तो, तो आप पेज भर ही दोगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन डेटा आपके दिमाग में कम है तो आप ज़्यादा पेज कैसे भरोगे। यहाँ पे जो हमारी टिप्स और ट्रिक्स उन लोगों के लिए काम करने वाली हैं जिन्होंने क्या है पढ़ने की कोशिश तो की है, उन्हें थोड़ी बहुत चीज़ें याद तो हैं, लेकिन वो क्या है ज़्यादा पेज नहीं भर सकते, ठीक है। यानी उन्हें चीज़ें प्रॉपर याद नहीं है, उन्हें जो थ्योरेटिकल पोर्शन है वो पूरा याद नहीं है, तो वो किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा लिख के आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पेज कैसे भर के आएंगे। तो यहाँ पे जो हमारा पूरा फोकस रहेगा वो पेज के ऊपर रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा पेज हम कैसे भरेंगे अगर हमें चीज़ें कम याद हैं तो, ठीक है। तो इस चीज़ को हम ध्यान में रख के यहाँ पे कुछ टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करेंगे और फिर हम ज़्यादा पेज भरने की कोशिश करेंगे।
तो सबसे पहली जो हमारी टिप है वो यही है कि आपको जो क्वेश्चन जितने भी आपसे पूछे गए हैं तो आपको सभी को अटैम्प्ट करना है, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट की प्रॉब्लम क्या रहती है कि उन्हें क्वेश्चन नहीं आते हैं तो वो क्या करते हैं, क्वेश्चन छोड़ के चले जाते हैं। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम की बात है। अगर आप क्वेश्चन छोड़ के चले आओगे तो जो चेकर होगा, देखो मैं आपको एक सीधी चीज़ बताता हूँ कि अगर मैं चेकर होता या फिर जितने भी चेकर होते हैं तो उनके दिमाग में एक चीज़ रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जो है पास हो जाए। उनका फेल करने का कोई मन नहीं होता है कि नहीं उन्हें फेल करना ही करना है। वो क्या करते हैं, ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि स्टूडेंट जो है पास हो जाए। तो आपको क्या है उसकी उम्मीदों पे खरा उतरना है, आपको जो है क्वेश्चन को जो है छोड़ के कभी नहीं आना है। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो उसके बारे में आपको बताऊंगा कि तब उस कंडीशन में आपको क्या करना है। लेकिन पहली चीज़ आपको फोकस में ये रखनी है कि जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं सारे के सारे क्वेश्चंस को आपको अटैम्प्ट करना है, एक भी सिंगल क्वेश्चन आपको छोड़ के नहीं आना है, चाहे वो आप पे आ रहा हो या नहीं आ रहा हो। चलिए उसके बारे में हम अभी बात कर लेते हैं कि जब क्वेश्चन नहीं आ रहा हो आपको तब आपको उसके केस में क्या करना है। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, देखो जब भी आप क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करें ना तो सबसे पहले चीज़ आपको ये याद रखनी है कि जो क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से आ रहे हैं, पहले आप क्वेश्चन पेपर को एक ही बार में चेक कर लो कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से आ रहे हैं, उन क्वेश्चंस को आपको पहले करना है, ठीक है। तो मान लीजिए आपको कुछ क्वेश्चन है, जैसे दो तीन या चार पाँच आपको क्वेश्चन ऐसे है दिखे आपको जो क्या है आपको अच्छे तरीके से आ रहे हो, यानी वो क्या है आप अच्छे तरीके से कर सकते हो, पाँच दस पेज आप अच्छे से भर सकते हो, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि जो अच्छे क्वेश्चन हैं जिन्हें आप अच्छे से कर सकते हो तो उन्हें आपको पहले करना है। शुरुआत के पेज आपको अच्छे से भरने हैं, एकदम प्रॉपर राइटिंग में, प्रॉपर सारी चीज़ें, प्रॉपर आपके आंसर होने चाहिए, उसके हिसाब से पाँच दस पेज आपको भर देने हैं। फिर आपको बाद में ऐसे क्वेश्चन करने हैं जो आपको थोड़े कम आ रहे हो, और फिर लास्ट में आपको ऐसे क्वेश्चन करने हैं जो क्या है आपको बिल्कुल ही नहीं आ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है कि पहले अच्छे क्वेश्चन, ठीक है, जो अच्छे से आ रहे हो, दूसरे फिर जो थोड़े कम अच्छे से आ रहे हो, और फिर तीसरे नंबर पे जो आपको बिल्कुल नहीं आ रहे हो उन क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है। तो पहली चीज़ ये हो गई। जब आप अच्छे क्वेश्चन कर लोगे तो फिर आपको जो कम आने वाले क्वेश्चन है तो आप उनको अटेम्प्ट करना। अगर उनमें से कुछ पोर्शन नहीं आ रहा है तो आप मन से बना के लिख सकते हो, लेकिन जो डेटा है वो उसी से रिलेटेड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी लिख के चले आए, ठीक है। जब आप आधा क्वेश्चन कर दो और आधा आपको नहीं आ रहा है तो आप उसी से रिलेटेड या उसी चैप्टर से रिलेटेड या टॉपिक से रिलेटेड कुछ और भी चीज़ें आप ऐड करके लिख सकते हो, ठीक है। तीसरे नंबर पे जो क्वेश्चन आते हैं वो हमें बिल्कुल ही नहीं आते हैं, तो उन्हें आपको छोड़ के नहीं आना है। उस केस में आपको क्या करना है कि जो क्वेश्चन है, ठीक है, तो या तो आप क्या कर सकते हो कि लिखने की ट्राई करने की कोशिश करें कि आपको कुछ भी उसके बारे में याद आ रहा हो तो आप लिखने की कोशिश करें, या फिर क्या आप उससे मिलता जुलता कोई जो दूसरा टॉपिक है, जैसे क्रोमेटोग्राफी आपसे पूछ लिया तो क्रोमेटोग्राफी में क्या रहता है, काफ़ी सारी अलग अलग टेक्निक रहती है। अगर आपसे थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी पूछा और आपको बिल्कुल नहीं आ रहा है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, पेपर क्रोमेटोग्राफी का जो प्रिंसिपल है और जो मेथड है वो आप लिख के आ सकते हैं। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन को अटैम्प्ट जरूर करना है, आपको कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। तो ये हमारी पहली टिप हो गई कि आपको सारे के सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं और किस तरीके से आपको अटैम्प्ट करने हैं ये भी मैंने आपको बता दिया। सेकंड टिप मेरी यहाँ पे ये रहेगी कि जब भी आप तैयारी करें किसी एक सब्जेक्ट की तो जो भी लंबे क्वेश्चन रहते हैं, जो लॉन्ग क्वेश्चन रहते हैं, तो आप उनको तैयार करने की कोशिश करें, क्योंकि वो आपको ज़्यादा नंबर दिलाएंगे, वही आपको पास कराएंगे।
ऐसा नहीं मैं बोल रहा कि आपको शॉर्ट क्वेश्चन नहीं करने हैं, शॉर्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन करने के पीछे लॉजिक ये रहता है कि जब आप लॉन्ग क्वेश्चन को तैयार करोगे तो उसमें क्या है छोटे छोटे पार्ट आ जाते हैं। जैसे मैं आपको बोलूँ कि क्रोमेटोग्राफी को एक्सप्लेन करिए, ठीक है, यानी एक्सप्लेन क्रोमेटोग्राफी। अब क्रोमेटोग्राफी एक्सप्लेन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि क्रोमेटोग्राफी आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब क्रोमेटोग्राफी जब आप पूरा पढ़ोगे तो आपको व्हाट इज़ क्रोमेटोग्राफी या फिर डिफाइन क्रोमेटोग्राफी, तो ये क्या एक दो नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन इसमें से बन जाएगा। तो जब आप पूरा क्वेश्चन जब आप रेडी कर लोगे तो छोटे छोटे जो क्वेश्चन रहते हैं उससे रिलेटेड वो आपके वैसे ही तैयार हो जाएंगे। तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि आपको लॉन्ग क्वेश्चन ही प्रोवाइड कराता हूँ, ताकि आपके पूरा क्वेश्चन तैयार कर लोगे तो जो छोटे क्वेश्चन है वो उसी में से बन जाते हैं, तो आपको जो अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके पीछे एक और कारण ये है लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करने के पीछे कि जब आप लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करते हो तो आपके जो पास होने के चांस है वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि जो लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं वो आपको ज़्यादा नंबर दिलाते हैं। तो अगर आप लॉन्ग क्वेश्चन में से जो बड़े क्वेश्चन रहते हैं उसमें से दो तीन भी कर देते हो, ठीक है, तो आप जो आसानी से पास हो जाओगे। अगर आप शॉर्ट क्वेश्चन ही रटते रहते हो और बड़े क्वेश्चन पे ध्यान नहीं देते तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चन आपको दो दो नंबर ही दिला पाएंगे, ठीक है, तो दस बारह नंबर लेके आप रह जाओगे वहीं के भी, और जो बड़े क्वेश्चन होते हैं वो आप कर ही नहीं पाओगे। तो इसलिए आपको लॉन्ग क्वेश्चंस पे ध्यान देना है और बड़े क्वेश्चंस को आपको अच्छे से तैयार करना है। और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको प्रोवाइड कराए हैं तो उनमें आप देख लेना, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको प्रोवाइड कराए हैं तो वो सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन जितने भी बड़े क्वेश्चन हैं उनको आप जरूर तैयार कर लेना है, जो दस नंबर के या पंद्रह नंबर के हैं, और सारे के सारे क्वेश्चन आपको करने हैं। तो ये हो गई हमारी दूसरी टिप। तीसरी टिप यहाँ पे ये है कि जब भी आप कोई भी क्वेश्चन अटैम्प्ट करें तो अगर वो थियोरेटिकल क्वेश्चन है, ठीक है, थियोरेटिकल क्वेश्चन को बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि एक लाइन में लिखते चले जाते हैं, ठीक है। जैसे लाइन में लिखने का मतलब है, जैसे वो क्या करते हैं कि कोई भी आंसर उन्हें लिखना है तो वो क्या करते हैं कि इस तरीके से लिखते चले जाते हैं। पहले एक पूरा सेंटेंस लिख दिया, फुल स्टॉप लगा के, फिर वहीं से दूसरा सेंटेंस स्टार्ट कर दिया, फिर फुल स्टॉप आया, फिर वहीं से स्टार्ट करके इसी तरीके से वो क्या करते हैं कि लिखते चले जाते हैं। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे तब आ जाती है कि जब आपके दिमाग में डेटा कम हो और पेज ज़्यादा हो भरने के लिए। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए कि जहाँ जहाँ पे जो हमारा पैराग्राफ रहता है, जहाँ जहाँ पे फुल स्टॉप होता है, तो जैसे आपका एक सेंटेंस खत्म हो गया और फुल स्टॉप आ गया किसी भी आंसर में, ठीक है, तो फुल स्टॉप के बाद आपको क्या करना है कि उस पॉइंट को वहीं पे ख़त्म कर देना है, फिर आपको पहला पॉइंट उसे बना देना है और फिर आपको दूसरा पॉइंट लिख के जो फुल स्टॉप के बाद का जो पोर्शन है उसे यहाँ से लिखना शुरू करना है। और फिर उस जैसे ही वो सेंटेंस हमारा पूरा ख़त्म होता है तो जैसे ही फुल स्टॉप आता है तो उसको आपको वहीं पे लगा के फिर तीसरा पॉइंट डाल के इस तरीके से आपको आगे का लिखना है, ठीक है। तो जो भी आपके बड़े बड़े पैराग्राफ रहते हैं, जो भी आंसर के बड़े बड़े पैराग्राफ रहते हैं, तो उनको आपको जो है पॉइंट में कन्वर्ट करना है। इससे क्या रहता है कि एक तो क्या है आपका आंसर काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है, दूसरा उससे जो लाइन है वो हमारी ज़्यादा कवर होती है और पेज हमारा ज़्यादा बढ़ता है, ठीक है। तो ये इसके पीछे दो लॉजिक रहते हैं। तो आपको क्या करना है, बड़े पैराग्राफ को अलग अलग पॉइंट में आपको कन्वर्ट करके लिखना है ताकि पेज आपके ज़्यादा से ज़्यादा भरे और लाइन भी आपकी ज़्यादा कवर हो। तो ये हमारी तीसरी टिप होगी।
यहाँ पे जो हमारी चौथी टिप है ये हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट बोल दीजिए, ये हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है। इसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि आप जब भी तैयारी करो ना तो आप डायग्राम को रट मारना, जो भी आपको डायग्राम दिखें उस सब्जेक्ट में तो आपको सभी याद कर लेने हैं, एक भी डायग्राम आपको छोड़ना नहीं है। ये जो डायग्राम होते हैं, जो फ्लो चार्ट होते हैं, जो टेबल्स होते हैं ना, तो ये आपको पास कराने के लिए रामबाण होते हैं, इन्हें आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अपने टाइम पे मैंने काफ़ी इस्तेमाल किया है इस ट्रिक को कि जब भी क्या है थ्योरेटिकल पोर्शन आपको क्या याद नहीं होता, जो भी वीक स्टूडेंट होते हैं तो उनके लिए प्रॉब्लम ये होती है कि जो थ्योरेटिकल पोर्शन होता है उन्हें ज़्यादा याद नहीं होता, वो रट भी लेते हैं तो एग्जाम पेपर में जाके भूल जाते हैं। उनको क्या करना है कि डायग्राम पे खास ध्यान देना है। जब भी क्या है कोई क्वेश्चन पूछा गया है उसमें डायग्राम पूछा गया है तब तो आपको डायग्राम बनाना ही है, अगर डायग्राम नहीं भी पूछा है तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तब भी आपको डायग्राम बना देना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं कि जैसे आपसे पूछ लिया कि नेफेलोमेट्री क्या होता है और टर्बिडोमेट्री क्या होता है, ठीक है, ये जो दो डेफिनेशन है तो इसके साथ आप क्या कर सकते हैं कि आप जो है यहाँ पे डायग्राम बना सकते हैं, ठीक है। नेफेलोमेट्री का क्या है, आपको सिंपल सा क्या आपका जा ही क्या रहा है बनाने के लिए, ठीक है, आपका बनाने में कितना टाइम जा रहा है, आपको बस इस तरीके से एक डब्बा बनाना है, उसमें आपको सैंपल फिल करना है। इस तरीके से आप जो एक टॉर्च बना दो, आपको जो है यहाँ पे लाइट डालनी है, यहाँ से लाइट बाहर निकल जाएगी, कुछ लाइट हमारी यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रही होगी इस तरीके से, और आपको एक डायग्राम इस तरीके से बना देना है। नेफेलोमेट्री में क्या रहता है, टर्बिडोमेट्री में क्या रहता है, एक पे जो है 90 डिग्री पे जो है मेजर की जाती है और एक पे जो है 180 डिग्री पे मेजर की जाती है, ठीक है। इस तरीके से आप सिंपल सा डायग्राम बना दोगे तो इसमें ना तो आपका टाइम जा रहा, और जब आप डायग्राम बना दोगे तो आपका पेज भी क्या है आराम से भर जाएगा। दो नंबर के क्वेश्चन में आप एक पेज भर सकते हो इस ट्रिक से, ठीक है। तो डायग्राम पे आपको खास ध्यान देना है। सेकंड हम बात करते हैं फ्लो चार्ट की। तो फ्लो चार्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं अगर आपसे किसी भी क्वेश्चन में, ठीक है, अगर आपसे किसी भी क्वेश्चन में ये पूछा है कि आपको जो क्लासीफाई करना है, तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि हेडिंग डालते हैं, उसकी हेडिंग डालते हैं, फिर उसका जो क्लासिफिकेशन है उसके पॉइंट बना बना के नंबर वन, नंबर टू इस तरीके से क्लासिफिकेशन लिख देते हैं, ठीक है, और एक आध डेढ़ पेज भर देते हैं वो क्लासिफिकेशन से। लेकिन ये सही तरीका नहीं है। अगर आपको क्लासिफिकेशन लिखना ही है या किसी भी चीज़ के आपको टाइप लिखने हैं तो आप फ्लो चार्ट की फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे क्या है, कोई भी चीज़ पूछी है कि क्रोमेटोग्राफी के कितने टाइप रहते हैं, तो आप क्रोमेटोग्राफी हेडिंग डाल दीजिए इस तरीके से, ठीक है, बीच बीच के यानी बीच पेज पे आप हेडिंग डाल सकते हो। फिर आप इस तरीके से जो एक चार्ट बना सकते हो कि इतने टाइप की रहती है, प्रिंसिपल के बेसिस पे इतने टाइप की रहती है, फिर उसके आप एग्जांपल दे सकते हो इस तरीके से। तो आप एक क्या है प्रॉपर फ्लो चार्ट बना सकते हो, जिससे आपका जो पेज है वो जल्दी कवर हो जाएगा और आपको जो है थ्योरी लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो थ्योरेटिकल चीज़ों से जो है पेज भरना ज़्यादा मुश्किल रहता है एज कंपेयर टू डायग्राम और जो फ्लो चार्ट मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको फ्लो चार्ट ज़रूर बना देने हैं। डायग्राम डायग्राम किसी में पूछा है या नहीं पूछा है तब भी आप डायग्राम बना सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
और टेबल्स पे भी आपको ध्यान रखना है, अगर किसी चीज़ के टाइप पूछे या कुछ भी आपको एग्जाम्पल्स वगैरह पूछे तो आप टेबल्स बना के जो उसकी फॉर्म में आप इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। तो ये हमारे तीन इंपॉर्टेंट तरीके हैं। अगर आपको थ्योरी कम आ रही है और आपको जो ज़्यादा पेज भरने की ज़रूरत है तो आपको डायग्राम बनाने हैं, फ्लो चार्ट बनाने और टेबल्स बनाने हैं। तो डायग्राम आप रट के जाना, जितने भी डायग्राम दिए हैं उस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और डायग्राम नहीं भी अगर किसी चीज़ में दिए हैं और आपको लगता है कि यहाँ पे मैं डायग्राम बना सकता हूँ तो आप एक डायग्राम बना देना। अगर आपको थ्योरी नहीं आ रही है तो आप डायग्राम बना देना उसकी जगह पे। थोड़ा बहुत आप थ्योरी लिख सकते हो, अगर आपको नहीं आ रही है तो कोई दिक्कत नहीं, आप डायग्राम बना देना। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है और ये हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है। इस ट्रिक से जो काफ़ी लोग पास हुए हैं, बहुत सारे स्टूडेंट पास भी होते हैं, अपने टाइम पे भी मैंने काफ़ी यूज किया था। तो ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक है ये आपको दिमाग में ज़रूर रखनी है। तो ये हमारी बेसिकली चार जो टिप है वो मैंने आपको दे दी हैं, ट्रिक भी आपको बता दी है। पहला कि आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, ठीक है, और जो नहीं आ रहा है उसको लिखने के लिए उसको कैसे लिखना है वो मैंने आपको बता दिया। दूसरा कि आपके जो बड़े पैराग्राफ हैं वो आपको पॉइंट में कन्वर्ट करके लिखने हैं, ठीक है। तीसरा आपको ध्यान रखना है कि आपको डायग्राम फ्लो चार्ट आपको बनाने हैं प्रॉपर, ठीक है। तो ये हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक है और ये आपको ज़रूर ध्यान में रखनी है। इसके अलावा एक और हमारी जो टिप थी वो ये थी कि जब भी आप क्वेश्चंस तैयार करो तो जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उन पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है, तो जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो आपके जल्दी तैयार हो जाएंगे। तो ये जो चार ट्रिक हैं ये क्या है, इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस और जो नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम है इसमें ज़्यादा यूज होने वाली हैं। खासकर इसमें डायग्राम्स का आपका ज़रूर ध्यान रखना है, एक भी डायग्राम आपको छोड़ना नहीं है। डायग्राम नहीं भी पूछा है तब भी आपको बना के आ जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। पेज आपको अगर ज़्यादा भरने हैं तो आपको डायग्राम्स का सारा लेना पड़ेगा, फ्लो चार्ट भी बनाने पड़ेंगे और टेबल्स भी आपको बनानी पड़ेंगी, तभी आप जो है पेज ज़्यादा भर पाओगे जब आपको चीज़ें कम याद हो रही हों उस कंडीशन में। तो ये हो गई हमारी इन दोनों सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंट ट्रिक। अब हम बात कर लेते हैं फार्मेसी प्रैक्टिस और इंडस्ट्रियल फार्मेसी सेकंड की। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं फार्मेसी प्रैक्टिस और इंडस्ट्रियल फार्मेसी सेकंड की। तो ये सब्जेक्ट को भी पास करना बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस एक ज़्यादा हमारा बड़ा है चारों सब्जेक्ट में कि वो जो हमारे दो पहले सब्जेक्ट थे तो उसमें क्या है डायग्राम आपको भर भर के मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पे जो ये हमारी दो सब्जेक्ट हैं ये हमारी थ्योरेटिकल सब्जेक्ट हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको डायग्राम्स हैं वो आपको ढूंढने से भी बहुत ही मुश्किल से एक आध डायग्राम आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो पास होने के लिए जो टिप्स हैं वो आपको कुछ फॉलो तो करनी है, लेकिन यहाँ पे आपको डायग्राम कम मिलेंगे, तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो ये थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, तो सबसे पहली चीज़ आपको ये याद रखनी है कि सारे क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने हैं एक तो, ठीक है। और थ्योरी से क्या है पेज भरना काफ़ी मुश्किल होता है, इसलिए आपको इन टिप्स को ध्यान में ज़रूर रखना है, क्योंकि थ्योरी से पेज भरना काफ़ी मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि चीज़ें याद नहीं रहती हैं। वीक स्टूडेंट को ये चीज़ें अच्छे से पता होंगी कि थ्योरी को याद करना कितना मुश्किल रहता है और एग्जाम में किस तरीके से लिख के आना चाहिए, तो ये भी बड़ी मुश्किल चीज़ होती है। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ आपको क्वेश्चन सारे के सारे करके आने, एक भी छोड़ना नहीं है आपको, चाहे थ्योरी आ रही हो नहीं आ रही हो, किसी और की लिख के आ जाना, किसी और क्वेश्चन की जगह कोई दूसरा क्वेश्चन कर देना। क्वेश्चन का पैटर्न मैंने आपको बता ही दिया है कि पहले आपको जो क्वेश्चन अच्छे से आ रहे हैं उनको आपको अटैम्प्ट करना चाहिए, आठ से नौ पेज आपको अच्छे से भरने चाहिए। फिर आपको वो क्वेश्चन करने चाहिए जो आपको थोड़े से कम आ रहे हो, उसके बाद आपको सबसे लास्ट में आपको वो क्वेश्चन करने चाहिए जो आपको बिल्कुल नहीं आ रहे हो, ठीक है।
दूसरा, आपको लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं वो आपको प्रिपेयर ज़रूर करने हैं, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन ही आपको ज़्यादा नंबर दिलाएंगे। इसके अलावा शॉर्ट क्वेश्चन भी आप रट सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तीसरा हमारा कि जो पैराग्राफ होते हैं उनको आपको पॉइंट में कन्वर्ट करना है। यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि थ्योरी से जो पेज हैं वो भरना बड़ा मुश्किल रहता है, लंबे लंबे पैराग्राफ रहते हैं। तो आपको जो बड़े बड़े पैराग्राफ हैं उनकी थ्योरी को आपको पॉइंट में कन्वर्ट करके लिखना है, ठीक है। लाइन आपको नहीं छोड़नी है, जो राइटिंग होती है तो वो भी आपको थोड़ा गैप दे के लिखनी है। आपको ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा गैप दे दे के आप पेज भर दो दो चार सेंटेंस में, तो आपको ऐसा नहीं करना है। एक विजिबल जो गैप रहता है वो आपको दिखना चाहिए आपके सेंटेंस के बीच में। इसके अलावा जो अक्षर हैं वो थोड़े से आप राइटिंग पे आप थोड़ा फोकस करें, जो साइज होता है वर्ड्स का वो आप थोड़ा सा बड़ा लिखें। इसके अलावा थोड़ा गैप भी रखें हर वर्ड के बीच में, थोड़ा स्पेस होना चाहिए। इसके हिसाब से आप जो है पेज ज़्यादा आपके भर पाएंगे। आपको पॉइंट में कन्वर्ट करना है, ठीक है। और जो मेन कंटेंट है वो आपको ज़रूर लिखना है। इसके अलावा वैसे तो इंडस्ट्रियल फार्मेसी सेकंड में और फार्मेसी प्रैक्टिस में डायग्राम होते नहीं है, लेकिन कुछ केस में जैसे हमारा फार्मेसी प्रैक्टिस में जैसे कि जो रिटेल और होलसेल फार्मेसी स्टोर रहता है तो वो कैसा होना चाहिए, तो वहाँ पे आपको एक आध दो डायग्राम देखने को मिल जाएंगे, तो आप जो है वहाँ पे बना सकते हो, ठीक है। और वैसे उसमें ज़्यादा डायग्राम है नहीं फार्मेसी प्रैक्टिस में और इंडस्ट्रियल फार्मेसी में भी नहीं है, तो डायग्राम वहाँ पे कम देखने को मिलेंगे। इसलिए आप जो भी डायग्राम उसमें दिए हैं, दो चार दिए हैं, तो उन्हें आप अच्छे से देख लेना। और कुछ भी अगर पूछा जाता है जैसे होलसेल या फिर फार्मेसी स्टोर से रिलेटेड कुछ भी पूछा जाता है तो आप वहाँ पे जो डायग्राम ज़रूर बना देना, ठीक है। फ्लो चार्ट पे आपको ध्यान देना है क्योंकि इसमें फ्लो चार्ट काफ़ी ज़्यादा है। फार्मेसी प्रैक्टिस में जैसे हमारे हॉस्पिटल्स रहते हैं तो उनके क्लासिफिकेशन पूछे जाते हैं, तो जब भी आप कोई भी क्लासिफिकेशन लिखें किसी भी तरीके का तो आप जो है फ्लो चार्ट की फॉर्म में इस तरीके से बना बना के आपको लिखने हैं, ठीक है, ताकि आपके जो पेज हैं वो ज़्यादा भर पाएँ, ठीक है। तो फ्लो चार्ट पे आपको ध्यान देना है। सबसे ज़्यादा फ्लो चार्ट फार्मेसी प्रैक्टिस और इंडस्ट्रियल फार्मेसी सेकंड में आप बना सकते हो, तो इससे आपके जो पेज हैं वो ज़्यादा भरेंगे और कंटेंट भी आपका काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में, तो नंबर आपको पूरे के पूरे मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये जो तीन चार टिप हैं ये आपको इन दोनों सब्जेक्ट में याद रखनी है, और जो डायग्राम्स वगैरह वाली और भी जो टिप हैं वो आपको पहले वाली सब्जेक्ट में भी याद रखनी है। तो ये हमारी कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स हैं, तो ये आपको ध्यान में रखनी है जब भी आप एग्जाम पेपर लिखते हो, जब भी आप आंसर शीट लिखते हो, तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। डेटा आपको कम भी याद रहता है तब भी कोई दिक्कत नहीं है। आपको एक तो सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं और आपको सीरीज़ के हिसाब से करने हैं, पहले ज़्यादा अच्छे आ रहे हैं वो कर लेना, फिर कम अच्छे और फिर सबसे लास्ट में जो आपको बिल्कुल नहीं आ रहे हैं। डायग्राम्स और फ्लो चार्ट पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि यही हैं जो आपको पास कराएंगे और यही आपके ज़्यादा से ज़्यादा पेज भरवाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.